इन चार चीजों का दिखना है पितरों की उपस्थिति का संकेत। इस मंत्र के जाप से पितृदोष होगा दूर। पितृपक्ष हमारे पूर्वजों को समर्पित होता है। इस दौरान हमारे पूर्वज धरती पर आते हैं, वंशजों को आशीर्वाद देते हैं। इसे श्राद्ध या महालय भी कहा जाता है। सोलह दिनों पूर्वजों को सम्मान और श्रद्धांजलि देने के लिए समर्पित होती है। मान्यता है कि इन सोलह दिनों में पितर हमारे नजदीक होते हैं। इस वजह से उनकी आत्मा की शांति के लिए जल तर्पण किया जाता है। इस दौरान पूर्वज किसी भी रूप में आपके पास आ सकते हैं। अगर आप उनकी शांति के लिए उपाय नहीं करते हैं तो वो नाराज होकर चले जाते हैं, जिससे पितृदोष उत्पन्न हो सकता है। इस अवधि में लोग ज्योतिष उपायों का पालन करते हैं। पूर्वजों के निमित्त ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं। आइए जानते हैं कि घर में कौन सी चीजें हैं जो पितरों की उपस्थिति को दिखाते हैं। पितृदोष के लक्षण: गर्भधारण में परेशानी, विकलांग बच्चे, बच्चों की अकाल मौत, विवाह में रुकावट, वैवाहिक जीवन में परेशानी, नौकरी मिलने में कठिनाई। पीपल का पौधा, घर में अचानक से पीपल का पौधा निकल आए तो ये घर में पितरों की उपस्थिति के कारण हो सकता है। ऐसा संभव है कि आपके घर में पितृदोष है। ऐसे में पीपल के पौधे को दूर करने के बजाय सबसे पहले पितृदोष से मुक्ति के उपाय करना चाहिए। लाल चींटियों का आना, घर में अचानक से लाल चींटियां दिखाई देती हैं। वह कहां से आ रही हैं इसका पता नहीं चल पाता है तो ये पितरों की उपस्थिति का संकेत हो सकता है। ऐसे में चींटियों के पास आटा डालें, इससे पूर्वजों को शांति मिलती है। तुलसी का सूखना, अगर आपके घर में लगा हुआ तुलसी का पौधा अचानक से सूख जाए तो ये आपके पितर के मौजूदगी का संकेत है। तुलसी का सूखना आम बात है, लेकिन ये आपके घर में पितरों की वजह से भी हो सकता है। ऐसे में आपको पितृपक्ष के नियमों को पालन जरूरी करना चाहिए। पितृदोष निवारण मंत्र। ओम सर्व पितृदेवताभ्यो नमः। प्रथम पितृ नारायण नमः। नमो भगवते वासुदेवाय नमः।